यह मरने वाली ओरत थी कौन नैना सबरवाल या रादिक अच्छा अब आगे जगदीश जी आप लोगों के पास नैना सबरवाल और आशिश मिश्रा के फोन की लाश लोकेशन आई थी मुंबई थी क्या हमने जो फोटो भेजी थी उसे देखकर नैना के माबाप ने पहचाना कि वो नैना की है या नहीं नैना और आशिश की लाश लोकेशन मुंबई है हमने जो फोन डिकोर्ड मॉबाइल लोकेशन रिकोर्ड निकाले है वो मैं आभी आपको भीज देता हूँ नैना के माबाप मेरे सामने बैठे हैं इनके मुताबिक लड़की की उम्र, कद, रंग बाकी सब नैना से मैच हो रहा है पर बोड़ी पर जो अंगुठी और घड़ी मिली है वो इनकी बेटी नैना की नहीं है वो सकता है यह दोनों चीजे उसने घर से जाने के बात ली है यह प्यार के आगे उसे कुछ भी नहीं दिख रहा था नैना सबरवाल और आशीश मिश्रा एक दूसरे से प्यार करते थी नैना, वो अगर तुझे कॉलोनी से सौ मीटर दूर छोटेगा तो हमें इस बात के खबर नहीं होगी कि तू उस लड़के आशीश के साथ घूम रही है जब आको पता ही है तो उस एकी बात पर जगणने की जरुवत क्या है नैना के माता पिता आशीश और नैना के रिष्टे के सक्त खिलाफ थे आशीश हैसियत और पैसे में उनसे बहुत नीचे था ये जगड़ा, ये कलेश नैना के लिए रोज की बात थी जब नैना को समझ में आ गया कि उसके माता पिता इस रिष्टे को और आशीश को किसी भी कीमत पर नहीं अपनाएंगे तो नैना ने घर छोड़ने का फैसला किया माता पिता के नाम एक चिट्टी छोड़ी जिसमें उसने लिखा कि वो नैना को जाने दे और उसे उसकी जिंदगी आशीश के साथ उसकी खुशी से जीने दे उन्हें ठूडने की कोशिश ना करें और अपने माबाप की नामन्जूरी और गुस्से के बावजूद नैना आशीश के साथ भाग गई गीता है यह हमारी नैना नहीं है प्रमुस्जी तो लग रहा है कि मैं बोल रहा हूंना यह हमारी एना ना नहीं है मैंनेश इनमें आरफी वाल के माता पिता मॉंबही इए और संप फेशल मैच kaufen data पास फो खोर को है कि वो नैना की बॉड़ी है और रादिकाजा उसका क्या हो सर उसके माबाप पाचुके है निर्मला उनसे बात कर रही है हमें जो डीटेल्स मिन उसके मुताबिक रादिका के फोन की लास्ट लोकेशन सीस्टे रेल्वे स्टेशन गी उसके माद उसका फोन स्विच ओफ हुआ है वह सकता है उसे लगा हो उसके फोन के थूप उस तक पहुंचा जा सकता है इसलिए मुंबई पहुचते उसने फोन रादिका के घड़ी इतनी महेंगी हो ही नहीं सकती यह अंगुटी भी उसकी नहीं है नहीं हुआ ऐसे कपड़े पहनती है हमने कभी उसे ऐसे कपड़े पहने में नहीं देखा रादिका घर से भागी क्यों थी यही तो समझ में नहीं आ रहा है उसके भागने के एक महने पह कुछ लग रही थी फिर पता नहीं घर चोड़कर क्यों बागी ने पता किया हर जगा जब पट्टा में हमारे घर के बाज में जो दुकान थी वहां वो काम करती थी वाभी किसी को कुछ नहीं बता ही बस चुप अपना सामान लेके निकल पुलिस वाले बोले थे शाहिद वो फिर अचानक एक दिन यह मुझे फोन लागकर दिखाने लगी और गेने ले देखे यह जाएं यह उपनी राधिका आपको नहीं लगता हुआ है यह राधिका है समझ में नहीं आ रहा है हम हीने पता वो घर से क्यों भागी होगी और नहीं हम यह जानते कि उसे कौन और प्र कि यह संचे हमने बोडी के आंश को प्रिजव करके रखा हुआ है हम रादिका और नेना दोनों के माबाब के डीने टेस्ट एक साथ कर सकते हैं डॉक्टर मात्रे रादिका के माबाब मॉंबई आ चुके हैं अब डीने सेंपर्स ले सकते हैं कल तक नेना के माबाब भी आ जाएं हम माबाब के बोड़ी पहचान करने पर पूरी तरह भरहसानी कर सकते हैं इसलिए डीने टेस्ट करवा कर रिपोर्ट जल्द से जल्द जाएगा कि वो डेड़ बॉड़ी किसकी थी नैना सबरवाल की या फिर राधिका ज्हा की पर उससे पहले ही इस केस की ऐसी अंगिनत परतें खुलने वाली थी जो इस केस को सुल्झाने की बजाए और उल्चाने वाली थी मुश्किलें कम होने की बजाए और बढ़ने वाल एलो सबर्वाल बोरान अरे क्या क्या तुने है पसवादी आपे तुझे पता है वो लोग मेरा और मेरी भीवी का बेने मैच करवाने वाले हो उस डेट बोटी से ऐसे में तो हम एप आपको बेफिकर रहे कुछ नहीं होगा आपको तुने कहा था कि काम पूरा हो कया पर पैसे है थो काम पूरा किया है न मैंने पहले भी कहा था जब अपने बोला था कि वो बॉड़ी नेना से मिल तilli है मैंने आज फिर से कह रहा हूं आपसे आप निशिंद रहिए, वो डेड़ बॉडी नेना की नहीं है एक बात पथा, तुने उसे मार के कहाँ पेगा यह जानने की जुरूत आपको नहीं है मेरा काम था मैंने अच्छा सिकर दे आप चिंता मत करिये, कुछ नहीं होगा आपको शीला जी, पहले आप आप चाईए आपको मेरा डीने सेंपल लेना पड़ेगा नमाकान जी, दोनों का ही सेंपल लेना पड़ेगा इनका लेने का मतलब नहीं है क्योंकि यह रादिका की सगी मा नहीं है रादिका की मा गुजरने के बाद मैंने इनसे शादी की थी आचा ठीक है फिर आप आईए शबीर ये फोटो देख ले बागी डीटेल में तेरे को तेरे मोबाईले भेज रहा हूँ लड़की का नाम रादिका चाहा है इसका लाश लोकेशन वीटी है तो अब आगे किदर भी जा सकता है समझा ना तो अपने लड़के लोगों को ना वीटी से बैंडर तक पुरा काम पे लगा उस्मान तुभी देख ले ये नैना सबरबाल है और आशिश मिश्रा दोनों का लाश लोकेशन गोरे गाउं है गोरे गाउं तब तो भाव ये इस लेडीज होगी इसका बॉड़ी पुलिस को मिला है वह देख लेज конфाम होगा उस्मान अभी तो तो वो कर जो अपनलों हमेशा करते हैं अबही तो पका ना किसी सस्ता लोज में शुपा होगा जिधर सी डी टीवी नहीं होगा चल लगज आभी काम परे एक राव ने ने खाग और आशिष के फोन रिकार्ट के मुताबिक उन्होंने ने किसी से कॉंटेक्ट निकिया और उन दोनों के फोन नहीं जानगुज कर एसा किया तोनों घर से बाग कर मुंबही आये थी इसलिए अपने फोन बंद किया और जो भी फोन करना होगा और पीसी ओ यह आपका शक बिल्कुल सही था गडबर सोते लीमा के तरफ से नितिन चला पूरी कहानी सुना अगर तुमने जुट बोला तो तुम्हारी कहानी आदे में ख़त मुझाएगी तो सत कह रहा हूं लड़के और उसके माबाप के नाम पर पूरी फैमिली फरजी थी जो रादिका को देखने आय थी जब हमने लड़के नितिन और उसकी नकली और ख़िखिए। इनका प्लान तो साथी के बाद बेच लड़कर उसे दन्दे पर लगाने का था राजण तुम कहना चाते कोिछ आजी के नाम पर आदिका के माबाप उसे बेचना चाते थे नहीं से सिर्फ मा बैचना चाथी, लादिका की सोषाली माँ मुझे, मुझे विश्वास्की हो रहा है, ऐसे कैसे, शीला, क्या ये कह रही हो सच है, बोल चुका है, इथना तोड़ूंगे तुझे, कि तुझ बोलेगे तेरा नाम शीला है ही नहीं, शीला, शादी के नाम पर तुम बेरी बेटी को बेच लही थी, जल बोल, नेतन और उसक रादीका किसे बेचा, इसे बेचा, या इसे, रादीका जाकी कानी थे समझ में आ गई, उसकी सौतायली माँ से बेचना चाहती थी, इसलिए वो घर से भागी, तर भाग गई, या फिर उसकी माने, अच्छे दाम मिलने के उम्मीद में, उसे कहीं गायब कर दिया, तर हो सकत इन सिप्टेमर को उसने मारा Sabina को, और फिर चार को Radhika को, और Sabina की तेरा Radhika को भी मार कर उसको चाहरा बगार दिया को, और फिरा रहे के जंगलों में दूसरे चोर पर उसकी बड़ी को फेंग दिया, और यहा हमें गुमा रहा है, इन दोनों मेंसे तुने Radhika को किसे बेच मैं मानती हूँ कि शादी के नाम पर में Radhika को नितिन और उसके साथियों को बेचना चाहती थी, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पाई क्योंकि उसके पहले ही Radhika घर चोड़ के बाग गई थी, असीफ, Sabina के बाद तुने इस लड़की को मारा और जिसका चेहरा को चलकर आरे के जं तेरा एक मर्डर सबके सामने आठ चुका है, Sabina का, और दूसरा हमारे सामने आए, Radhika जहा का, अगर घूम फिर के हमें पता चला कि दूसरा मर्डर भी तूने ही किया है, वियाद रखना, एक तीसरा मर्डर होगा और जिसके बारे में किसी को पुछ पता नहीं चलेगा, और जब नहीं है, इस अवरत पे मेले कब शुक्त नहीं किया, कि एस अटेली वाए है तो तो ने मेटी का बुरा चाहेगी, और तब शुक्त नहीं किया, जब इस थे रादीका के लिए रिष्टा लाई ती, तब ली नहीं, पूर्ण, रभ, मैं कासम का के कहती हूँ, मैंने रा आप आप बहुत मैनत के बाद एक दिशा मेली है। वह आप इस वर शॉलिट खबर लाद ना उन भारा वार जिस गोरे गाओं के लॉज में ठहरे थे वहां से 3 सितम्बर की राथ साड़े गारा बजे बहुत ही हड़गी में निकले आपको लाश मिली है चार सितम्बर की साब मेरे को तो लगता है ये बिना पहचा वाली औरत की बाड़ी ना ना सबरवाल की है हाँ सर मैंने बताय था कि यो दोनों लड़का और लड़की मेरे ही लॉज में थेहरे के उन दोनों की आइडेंटिटी काड की जिरांस कोपीज है जो उनोंने रूम लेते वग दीती सर उन दोनोंने दो सप्टेंबर की सुबह चेक इन किया था और तीन दीन के लिए रूम बुक किया था बोल रहे थे गणपाथी विसरजन देखने के लिए मुंबई आये पता न आपकी बुकिंग हो चुकी है आपकी वज़े से मैंने रूम किसी आपको नहीं दी है देखे हम समझते हैं लेकिन हमें निकलना पड़ेगा वर्ना प्लीज दर कर दीजे में हमें बहुत जरूद है वर्ना बोलती ही नहीं क्या बात है आप लोग बहुत परिशान लग रहे ह कैसी कोई बात नहीं है और पैसे आप रखिए चलो तुनिये तो अरे बताई है तो सहीं आप बहुत हड़बड़ी है कुछ तो परिशानी थी कुछ बताया है यहां के बाद वो कहां जाने वाले थी अरे कहां सर वो लोग तो आईसे बागे जैसे उनके पीछे बूत पड़ कोई पीछे पड़ा होगा तभी न और उनलों को पता चला इकल लिया उधर से लेकिन उसने पकड़ा और मार के इधर फेग दिया और आशिश वो का है उसको गई मार के फिक दिया होगा साब और मैं तो बोलता है पक्का उसको मुंबई के बाहर मान तभी इदर नहीं मिल र नहीं सर और कोई नाम सामने नहीं आया है लेकिन सर वो राकेश अगरवाल लखनुवाला वो हमारे पुलिस्टेशन आया हुआ है राकेश अगरवाल वो जेप सिन वाच वाला रॉंग नमबर वो आया है हाँ वही सर खुद सामने से चलकर पुलिस्टेशन आया है और सर उस उसकी बीवी प्रिया अगरवाल नहीं है जिसे हमने वीडियो कॉल में देखा था राकेश के साथ तुम कह रहे हो कि राकेश अगरवाल आया और उसके साथ जो लड़की है प्रिया अगरवाल वो उसकी बीवी नहीं है तो फिर कौन है कौन थी वो जिसे इंक्वारी के इतने दिनों के बाद राकेश अगरवाल अपने साथ मुंबई पुलिस के पास लेकर आया था राकेश अगरवाल ने अपनी बीवी प्रिया अगरवाल के जनम दिन पर गिफ्ट देने के लिए जेपसन वाच चुबली प्राइम एडिशन की घड़ी खरीदी थी इस जेपसन वाच का आरे में मिली अग्यात औरत की लाश के केस में आखिर क्या रोल था तुम्हें लगता है कि वैसी घड़ी मैंने किसी और को भी गिफ्ट की है की है क्या राकेश अगरवाल खुद वीएस पुली स्टेशन पहुचा था अपने कुछ राज खोलने के लिए आखिर वो पहले ऐसा क्या छुपा रहा था जिसके लिए उसे लखनव से मुंबई आना पड़ा इसके साथ साथ इसी समय इस केश से संबंदित एक चौका देने वाली जानकारी सामने आने वाली थी सर राकेश ने बताया कि उसने उस दिन एक नहीं बल्की दो घड़ियां खरी दी और दोनों के भिल अलग अलग बनवाय थे यह जानवी है वो दूसरी घड़ी मैं इसी के लिए खरी दी और यही बात बताने के लिए हम लखनाव से मुंबई आया है सर मेरी वाइफ को डाउट हो गया है और इसी लिए वो मुझ पर नजर रख रहे हैं मैं कब कहां कितना खर्श कर रहा हूं सबकुछ सर यही तो पॉइंट है कि मेरा और जानवी का वो अफेर है आगे बोली है सर में सही सलामत हूं मेरे साथ कुछ गलत नहीं हुआ है यह सर देखिए मेरे घड़े मेरे पास है ही सर मैं भी यही बताना चाहरा था सर पता चला है कि कल महापर पुलिस ने और कुछ खोद निकाला अगर आप लोगों ने कुछ अलाग आइंगल निकाला तो मेरे जिंदकी तो बरबाद हो जाएगी सर अब तुम हमें खोद आकर सामने से बता रहे हो कि तुमारा आफेर है जिससे हमारा कोई लेना देना नहीं और तुम कह रहे हो कि तुमने दो गड़ियां खरी दी क्या परोसा है हो सकता है तुमने तीन गड़ियां खरी दी है जो सच है वो सामने से आकर बता रहा हो ना जूट बोल रहा हो ना ही को छुपा रहा हो सर ठीक है आप तोने जा सकते ह कुलकरनी, पेले सबीन आई अब केस रादीका और नेना के बीच में अटकरा रहा है ऐसा लग रहा है कि इस केस की हंडी उपर तो चड़गी और गल्ले का नाम ने ले ले रहा है बैटरी कातम है क्या है? शर्ण लाद लाद पे आपके लिए दो बार कॉल आ चुका है सहराबाद से किसी कॉंस्टेबिल चंदरचूर मोडग आपसे बात करना चाहता है शर उसने बताया कि वो आपको सहराबाद के किसी केस के वज़े से जानता है सहराबाद शुंद शुर मोडग नमस्ते सर कैसे आप सर याद आया मैं कॉन हूँ आठ महीने पहले आप सहराबाद थे तब मैने आपको आच अंदर जो यादो अची तरह से यादो अच्छा नेर्मला बता रही थी कि तो महारे केस के बारे कुछ जानते हो सर अभी कुछ दिन पहले मैं एक काम से भॉपाल गया था वह मेरे एक दोस्त मिला वो भी पुलिस मही है मुझे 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 मुंबई के इस अग्यात ओरतोाले केस के बारे में बताया सर मुझे पूरा यकीन है इस ओरत की फोटो और डिटेल्स आपने हमें भी भेजी होंगी पुरे उत्तुर भारत में भेजी है तमारे पास को जानकारी है के जा सर सर आपसे एक रिक्वेस्ट है, मैं आपको जो भी बताऊंगा, वो आप हमारे सिंडर इस्पेक्टर परिमल जी को मत बताना आठीका नहीं बताऊंग, बेफिर करो सर, यहाँ सहराबाद में एक लड़का है, अनुराक शर्मा, वो बेचारा पिछले तीन हफ्तों से रोज यहाँ, परिमल साप के चक्कर काट रहा है, वो शाद पहली बार यहाँ पांच सेप्टमबर को आया था, अपनी बीवी जोती शर्मा की मिसिंग कंपले लिखा है, अप अपनी बीवी और साथ दोनों ही नहीं मिल रहे है, तुम मुझे इस जोती की फोटो और उसके पाती का पोन नंबर भएज़ो वैसे हमारे पास अलड़ी दो लड़कियों की मिसिंग केसिस हैं, उनकी डिटेल्स भी काफी मिलती जोलकी, बट फिर भी तुम बेजो, मैं देखता हूँ एक सुरागने मिलना था मैं विक्टिम की पहचान बता करने के, लेकिन आप देखो, तीन-तीन औरते हमारे सामने, लेकिन आप भी पक्का नहीं है, कि ये इन तीनों में से कौन है, कोई है भी ये नहीं? सर, ये जोती शर्मा, इसके इसको एक नया एंगल दे ली, लेकिन गोविन भी हार्मानी को तयार नहीं है, उसने हिस्टी शीटर अमर फुलवडे का पता किया है, जिसको नैना सबरवाल और इसके बॉइफ्टिन आशिश मिल्श्रा की सुपारी थी जब पुलिस को यकीन होने लगा कि अग्यात औरत का शव पटना की रादिका ज्छाका है, तब ही एक ऐसी ख़वर सामने आई, जिससे उस शव के नैना सबरवाल होने की संभावना बढ़ने लगी पुलिस पहले से ही दुविधा में थी और तब उनकी मुश्किले और बढ़ गई जब साहराबाद की जोती शर्मा का केस भी सामने आ गया, वो डेड बॉड़ी आखर इन तीनों मेंसे किसी एक की है, तो बाकी की दो लड़किया कहा है, और अगर ये शव इन तीनों औरतों मेंसे किसी का नहीं है, तो फिर किसका है, मुंबाई के हिस्ट्री शीटर अमर फुलवाड़े को नैना सबरवाल और आशीश मिश्रा की सुपारी दी गई थी, जो उन्हें मारने के लिए लगातार उनका पीछा कर रहा है, वो अब पुलिस की गिरफ्त में था, अमर के लिए जोती शर्मा का पती अनुराग शर्मा मुंबाई पहुंचा, ताब नैना और आशीश का फोटो था मेरे पास, मैं उनका पीछा कर रहा था, मैंने ये भी पता कर लिया था कि गोरेगाउं के लोज में दोनों चुपे हुए, तो नहीं आशीश मिस्राओ का हमारा ब का पूरा नासिक सब गूम के देखा, पर किदर भी ने मिले जाब, फिर मैंने कबिर को फोन करके बता दिया, तुझे और हमर को जितना जूट बोलना है बोल, एक बाद डिये ने रिपोर्ट आगी सब सामने आ जाए, और नैना के बाप को भी खुब तोड़ा है, उसने कु तुने उसे बता है कि तुने ना को मारती है, मैंने आप से जूट ने बोला ना के बाप से जूट बोला क्योंकि वो लोग मुझे मिली ने रहत काई तो पता निस साले दोनों कहां चले गए, मिली ने रहे, और शाद मिलेंगे भी नहीं मिलेगे ने तो बोल तो उसके बाप को मार दिया, वो साला को उनसा दूणर जाएगा, और अपने पैसा भी मिल जाएगा जोती शर्मा की हस्बन अन्राग शर्मा ने सारा सामान पहचानी है उसका ये कहना है कि सारा सामान जोती का ही है चला सर्ट ये जोती ही है ये कपड़े ये संडल जोती का है ये घड़ी ये अंगुटी ये सब जोती का ही है सर्ट ये मेरी बीवी जोती है अन्रागी आज 25 दिनों पूरे 25 दिनों इन 25 दिनों में आपको एक बार भी आसा नहीं लगा कि आपको अपनी पत्नी को यहां के ढूना चाहिए था सर्ट पिछले 25 दिनों से मैं हर रोज इस्पेक्टर परीबल की बास जा रहा हूँ पुमबई भी आया मैं उस कंपणी में भी गया जा जोती ने तीन सप्टेंबर को आखरी मीटिंग की ती ना तक कि बोरीवलीश के उस होटेल में भी गया जा पर जोती रुकी थी और चार सप्टेंबर की सुबा चेक आउट करके और एरिपूट के लिए निकलिये कि सारी डिटेल्स मैंने गुद निका लिए सर्ण इस्पेक्टर परीबल को हाथ में दिये अज़े रिक्वेस्ट के सर प्लीज कुछ कीजिए पर बस कहते रहें हम ढून रहें हम ढून रहें ये ढून रहे ते हो और अब उल्टा मुझे कहरे कि मैं जोती की अपर वानी करता मैं उसे नहीं ढून रहा था अच्छा ये मेरी गलती है क्या किया ओनराग मुंबाई गया महां पर इतना सब कुछ पता किया पर किसी पुलिस टेशन में नहीं गया इस्पेक्टर संजे मैं जूनियर नहीं हूँ आपका और मेरा उदा सेम है तो जरा अपना लहजा संबाल के बात कीजिए जिरूर संबाल क अगर आपने अपना काम ठीक से किया होता तो 24 दिन नहीं लगते एटलेस्ट एक पती अपनी पतनी का क्रिया करम तो ठीक से कर बाता लड़की मुंबई में गायब हुई थी मैंने उसके पती को हजार बर संजाया ये केस मुंबई में उस एरिया के पुलीस के पास जाएगा जान से लगी गायब हुई है एरिया मुंबई के किसी भी पुलीसेशन का होता बॉड़ी के ओपर जो सामान मिला था अनुराग ने देखते ही पहचान लिया कि ये जोती का है ये पहचान 24 दिन पहले भी हो सकते अरे हजीब बात कर रहे हैं आप मुझे का सपना आएगा कि कि उसका मडर हुआ है इसी के साथ भाग भी तो सकती है उसे चोड़कर लापरवाएं सिर्फ लापरवाएं कि अ अनुराग जी मैं ज्यादा कुछ तो नहीं कह सकता है और टाइम रियली वरी सॉली अब हमारे पास जोती की डिटेल्स है जोती के साथ इंसाफ हो ये सर ये लेड़ी हमारे होटल में ठहरी थी इनके पती भी इनके बारें पता करने आये थी लेकिन सर ये चार सेप्टेंबर की सुभा यहां से चैक आउट कर गई तो आईम दिक्राम ये एकिन तो दुफेट दुफेट दूबजे चैक इन किया था और दू दिन के रूम बूग किया था जिस्टीशी मुझे आपके होटल कि दो सेप्टेंबर सलेके चार सप्टेंबर तके सारी से इसरी टीव पुटेंची वे इस्कीजुकता थे हैं पूस्के जामे जालना चाहती है. कि अप्टिछा एंके हस्बंद का भी हमें कई बार में पूछने के लिये तीन सब्टेप्टेम्ब्र को क्ैया आप इससे मिली थी? हाँ, उस दिन हम लोग सुबाद 10 बजे से लेके शाम को 5 बजे तक यही थे मैं, जोती और हमारा डिजाइन कंसल्टें चेतन उस दिन हम लोगों ने न्यू यूर फैशन वीक की कलेक्शन को लेके काफी दिसकाशन किया था हम लोग न्यू दिसकास कर रहे थे जोती के कुछ दिजाइन बहुत अच्छे थे और कुछ को मॉडिफाइ करने की जरूरत थे जोती, I like this one, this is fantastic हमने बहुत सी चीजों के बारे में डिसकास किया दिजाइन, market trends, even strategies also जोती दिजाइन्स मॉडिफाइ करके तीन महीने बाद वापस आने वाली थे पर कितना अजीब लग रहा है ये सोच कर कि वो वापस घर पहुचे ही ने वो अपके साथ regular काम करती थी अकसर आते जाते रहती थी Yes, she did, every quarterly में एक बार आती थी next season का fresh collection लेके और इसके बावजूद भी, इतने दिनों तक कि इसने ये जाने की कोशिश नहीं की, कि वो कहा गई थी We spoke to her husband और हमने भी उसे काई बार कॉल किया और चेतन ने भी उसे बाक तो बार काई पार एमेल किया लेकिन उसे कोई रिप्लाई नहीं दिया चेतन गुपता का है He's a consultant, जब उनकी जरूरत होती है वो तभ ही आते हैं He's not our regular employee My God, I don't believe this Mr. Chetan Gupta, आपकी बिलीव ना करने से कोई फरक नहीं बढ़ता है Jyoti is dead now, वो 24 देन पहले ही मर चुकी है Thilal, आप ये कर सते हैं, पोलिस्टेशन आ सकता है अमे आपके साथ हुई उसकी लास्ट मीटिंग, ऑफिस से होटल की जर्नी और होटल से हैरपोर जानी जर्नी जर्नी जहाँ अब फलाइट लेने वाली, इनके बात करने बात करने Jyoti, तुमारा विंटर क्लेक्शन बहुत अच्छा है I really like your designs Thanks, yeah अब अब बहुत काम बच्चा है So, तुम कल जारी हो? या फिर कोई और क्लाइंट मीटिंग लाइन अब है? अब बस घर जाना है एक हटे से बाहर हूँ घर जाके दो दिन रेस्ट करूगी फिर काम शुए जोती ने अब जोती ने पूटल में उससे कोई मिलने निया है और इन दो दिनो में जोती ने डियार डिजाइनर कंपनी के ओनर रिचा और उनके कंसंटर केतन गुपता येने जोती अपने डिजाइन सप्लाइ कर थी इन दोनों के अलगा किसी से बातने की दाजूब की बात है सीसीट्यू में भी साब दिख रहा है कि आपकी वीवी ने चार सेप्टेंबर की सुबह साड़े तीम बज़े ओटल से चेक आउट किया पर एयरपोर्ट जाने के लिए उन्होंने क्या और कहां से ट्रांसपोर्ट लिया था ऐसा कुछ पता नहीं चल रहा है यह देखे जोती ने बिल का पेइमेंट पहले ही कर दिया था और वो सिर्फ रूम की चावी दे रही है हमने होटल के स्टाप से बात की जोती ने एरपोर्ट जाने के लिए वहां से कोई ट्रांसपोर्ट नहीं मंगवाई टैक्सी आटो कुछ भी नहीं सर वो टैक्सी बुक करने के लिए हमेशा स्पीड़प कैब यूज करती थी वो देखा हमने लिखनी ये जो रेंटल कैब होती है आपको आपकी पेकप लोकेशन से पिक करती है और ड्रॉप लोकेशन पर ड्रॉप करती है अगर जोती ने कैब बुक की थी तो जोती को पिक करने के लिए पोटल के गेट तक तो आता है यूँकि एक दिन पहले तीन सम्टबर को जोती ने जो कैब बुक की थी उसका ड्रॉप लोकेशन होटल का इंटरेंस तो जो कि सी सिटी में भी साम दिख रहा है और अगर एरपोर्ट जाने के लिए कोई कैब बुक की होगी कैश नहीं दिया होगी लेकिन चार्ज सेप्टमबर को जोती ने कोई कैब बुक की है ने वोटल से पैदल ही बहा निकल गए शायद कोई एरपोर्ट रॉप करने वाला कि अगर बजे मीतिंग के लिए जोती ने बोरिवली एस से अंधरी इस्डियार डिजाइन्स के लिए कैब बुक की थी लिए कैब ड्राइवर का नाम था राज़ेश तिवारी तीन सप्टेंबर की शाम को ही पाच बच के पच्चीस मिनट पर जोती ने कैप बुक की थी अंधेरी इस से बोरिवी इस्ट अपने होटेल के लिए कैप ड्राइवर का नाम था अजय देशमान स्पीडप कैप सर्विसेज के ओनलाइन ऑपरेशनल टीम ने हमें बताया कि जोती हमेशा से उनके सर्विसेज यूज करती लेकिन चार्ज सप्टेंबर को उसकी अकाउंट से कोई भी कैप बुक नी हुई मतलब पक्का उसे कोई एर्पोट पर ड्रॉप करने होगा कि अनुराग मैं अपसे सीधा पूछता हूं कि आपको कभी भी ऐसा लगा कि आपकी बीवी जोती का कहीं कोई अफियर चल ला था सर पॉसिबल ही नहीं ऐसा बुछ नहीं था चेतन गुपता इसे तु जानती हो आप आपकी बीवी तीन सप्टेंबर को होटे लोट देवाग उसे उसके घर गोरेगाउं में डॉप करके गई यह पता था आपको सर चेतन का तो पता नहीं पर अपनी बीवी को बट अच्छे से जानता हूं मैं हमारी शादी को तीन साल हो चुके थे सर अमरी लव मेरे जुई थी हम इक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं हम खुछ थे एक दूसरे के साथ लोयल थे ना की सर राग उस राथ होटल में जिस आच के टुटी थी उस सभी बात कियम उसका भी यही कहना था कि वो किसे जानने वाले के साथ ही कई थी मैंने नमाडम को जाते हुए देखा था मैंने उनसे पूछा भी कि मैंनके लिए कोई आटोया टेक्सी बुलाओं अरे मैंनम आपके लिए मैं कोई आटोया टेक्सी बुला दू? जी ने थैंक यू, मैंने किसी को बुला ली सर वो इदर से में रोड की तरफ गई थी लेकिन सर मुझे नहीं मालम को उनको लेने कोन आय था और वो किसके साथ यहां से जोती के फोन रिकॉर्ड के मुताबिक, उसने कोई कैब भूग भी नहीं कि सर मेरी जोती उन लोगों में से है इने जो किसी की साथ भी चली जाए और चेतन से तो मैंने खुद इतनी दफा बात किये जोती के गायबोने के बाद उसका हर वार यही कहना था कि जोती से आखरी बार वो तीन सब्तमबर को ही मिला है हाँ सर मैंने उसे आखरी बार तेन सितंबर को ही देखा था तो उस दिन आपने जोती से लिफ्ट क्यों ली आपके पास तो अपनी गाड़ी है न सर एक्चुली उस दिन गंपती विसरजन था डेड़ दिन का बहुत ट्राइफिक होता है सर तो उसे अवर्ट करने के लिए मैंने रिक्षा लिया ओफिस के लिए तो सुबह जाते वक्त आपने जोती से लिफ्ट नहीं लिए नहीं सर मैंने बस वापस आते लिफ्ट ली थी उससे सर मैंने जोती को ओफर नहीं किया और नहीं जोती ने मुझसे कहा था कि मैं उसे एरपोर्ट पर शोड़ दूँ वैसे बिसर जोती फर्स्ट टाइम मीटिंग के लिए मुंबे नहीं आई थी वो अकसर आती रहती है और अपना ट्रांसपर्ट वो खुद मैनेज करती है नगवा में इतना पता है कि जो मारे की वो जोती है हम सब कुछ चेक करें उसके कॉल्स, सेमेस, सोचल नेटवर्किंग अकाउंट्स, इमेल्स, सब कुछ तो बॉस, अगर तुम्हें लगता है कि तुम पज जाओगे, तो गलत लग रहा है आप मुझे डरा क्यो रहे हैं सर, सर ऐसा कुछ भी नहीं है, जोती वाज लाइक, मतलब हम दोनों सिर्फ साथ में काम करते हैं सर, इससे ज़्याद हमारे बीच में कुछ भी नहीं है उस देन उस हौरत के साथ ये आदमी था, जब तुने उसे बोरिवली इस से अंधरी इस्ट में छोड़ा था नहीं साब यह नहीं था, वो तो अकेली थे और पूरे टाइम मोबाईल भी जी थी टाप मेने उन्हें अन्हे बोरिवली में होटल के बहर से पिक किया था और अंधरी इस्ट में छोड़ा था रास्ते में बीच में पहीं भी नहीं रूगे था जी सा मुझे केसे पता, बुडबुड के देख रहा था तू? ने ने साब, वो एकात बार मिरर में देखा ना, तो पता चला गाड़ी चला ते वक्त मिरर में देखता रहता है, पिछे कौन क्या कर रहा है? ने ने साब, पीछे कोई गाली है कि ने ये देखने के लिए नजर जाती है ना साब, उसी में देखा था हा साब, यही साब ते उजिन माडम के साब, इनको गोरेगाओ दिंडोशी सिगनल के पास एक सोसाइटी के बार छोड़ा था मेने, इनके लिए तो माडम ने खास बोला था, प्लायोर से गाड़ी मत लेना, इनको रास्ते में छोड़ना था फिर, फिर क्या साब, मैडम को बोरिवली इस होटेल के पास छोड़ा और वहां से निकल गया, तो मारा क्यों तुने उसे, आप, आप क्या बात करें, मैं क्यो मारूंगा मैडम को, तुने नहीं मारा तो किस ने मारा उसे, मुझे क्या मालूम साब, मैं तो मैडम को होटेल प तो तुम कहना चाहते हो, तुमने जोती को नहीं मारा हूँ जोती की लाज जिस दिन मिली थी, उसके बारा दिन बाद दफना दि कई थी क्योंकि उसकी पहचान नहीं हो पाई थी और अब पहचान करने के लिए ही उसे वापस बाहर निकाला जा रहा था अनुराग ने बॉडी को पहचान लिया था बोज की बीवी जोती शर्मा ही थी ना नैना सबरवाल थी और ना ही रादेका ज्छा DNA रिपोर्ट से भी यही सावित हुआ कि वो बॉडी रादेका ज्छा और नैना सबरवाल में से किसी की नहीं थी हाँ जगदेश नैना और आशिष का कुछ पता नहीं चला है हम इस केस पर एक दूसरी टीम लगा रहे हैं नहीं नहीं अब उसकी कोई जरूद नहीं हमें नैना की चिठी मिली उसने लिखा है कि उसने और आशिष ने साधी कर ले अब वो बिलकुल ठीक है और एक रिक्वेस्ट भी की कि है है यह हम किसी को ना बताएं कि वो आप कहा है चलो अच्छा है आपका केस तो अच्छे नोट पे क्लोज हुआ और आपका अच्छे नोट पे तो नहीं पर अब हमें पता चल गया कि ओ डेड बॉडी किसकी थी जोती शर्मा नाम था उसके अब हमें उसके खातिल और कतल के मकसद का पता लगा जोती का कतल और उसके कतल का मकसद बेहत चौकाने वाला था और इस केस में पुलिस की जान जैसे जैसे आगे बढ़ने वाली थी उसमें कोई खास उतार चड़ाव नहीं आने वाला थी पर सबसे दुखत बात ये थी कि जोती ने एक ऐसी गलती एक ऐसी लापरवाई की थी जिसकी कीमत उसे अपनी जान दे कर चुकानी पड़ी इस गलती के बारे में उसके परिवार में भी किसी को नहीं पता था साब आप यहाँ तेरे स्पीड़ काफ सर पता किया हमने उन्होंने बताया कि चार सप्टमबर की दुपएर तीन बज़े तक तुने कोई बुकिंग नी ली थी हाँ साब नहीं लिया होगा वो तब्यट ठीक नहीं रहती तो नहीं लेता बुकिंग साब तो फिर तु पूरे दिन घर पी रहा होगा हाँ साब क्यों पूच रहे तो फिर सुबह साड़े नौ बजे चिन्मे पाटिल के गराज पे तेरी गाड़ी खुद बखुच चलिगे थी धुलने के लिए अपका तीर एकडम निशाने पर लगा है साब यह दोनों ड्राइवर राजेश तिवारी और अजेश तिवारी खुद तो क्लीन है साब लेकिन यह अजे देशमाने इसने चार सितंबर की सुबह साड़े नौ बजे चिन्मे पाटिले गराज में अपनी गाड़ी क्लीन करव जोती ने एरपोर्ट जाने के लिए कोई टैक्सी बुक ने की ती राइट यस सर आप समझ कि फुल करने ही पहले इस चेन में पाटिल को ठाव और बाद में अजे को अब यह के सौल हो जाएगा पाटिल जी माडम महीं हूँ चार सप्टेम्बर अजे देशमाने की गाड़ी तूनेद होई थी हाँ मैडम वो हमेज़ा गाड़ी दूलवाने के लिए मेरे पास यहाथ है दोस्त हो मेरा आज तेरी दूलाई के बारी है चाप यहाँ साब कुन के दबे थे गाड़ी में कुन के दबे देखने के बाव जूत तूने गाड़ी को दो दिया पूछाने इससे ने ने साब मैने पूछा था उससे तेरी गाड़ी की बैक सिट पे खून काएगा है कि यह तेक अगर कोई लफडा रहेगा ना अरे यार कोई लफडा नहीं किया है अरे खून है इसलिए तो दुलवा ने लाया हूं वरना भी दो दिन पहले तो दुलवा इती गाड़ी अरे लफडा ने तो खून कांसे आया तो अब शुबा सुबा बुकिंग छोड़कर वा को स्Trausch नहीं नहीं भूला था कि नहीं? सभण बुछा थाफ। अप इसा खाली फोगगर हो थाफ्ली जोने से पोछा कि एक्शिदेंग आ हुआ है थे हूं किसका हूँ तहां हुआ है वा हॉस्बी ड़ति करवा या नहीं करवा या पुछाया मैं इन्फरम किया उने किया उ मुझे सुभे पॉने चार बजे एपोर्ट के लिए अब आ जाओगे भई आना जाहा अभी ड्रॉप कर रहे है मैडम आ तो जाओंगा लेकिन इतना सुभा फुड़ा पैसा जादा लगेगा इतना जादा पंदराइसो रुकर लगेंगे मैडम पंदरासो हाँ हजार ले लेना हजार बहुत एपोर्ट के लिए इतनी सुभा में घर से आओंगा आपको पिक अप करने होटेल बोरी वली उसके बाद आपको एरपोर्ट चोड़ने जाओंगा अच्छा इतनी सुभा अगर आपने एडवांस में बुकिंग तो भी आपको एक सुभा थोड़ा चल के आजाएंगी वो नाके तक क्या है ना सुभे अगर कोई गाड़ी लेके आया होटेल में तो ना वो निकल पाएगा ना मुझे निकलने देगा फाल तो मैं टाइम खराब होगा और चेकिंग विकिंग में भी टाइम जाएगा ना अच्छा जिस नाके और मैडम मतलब तो पहले से सोच के आया था के मडर करना है इसलिए होटल के सेसे टीवी के बाहर बुलाया है मारा क्यों वो दिखने में पैसे वली हाइफाई लग रही थी कपड़ा भी अच्छा पहनी थी बाहरो सो क्या वो साड़े सौच सो बोलती तो भी मैं जाता मुझे लगा अ पैसे कितने मिले पर्स में भी खाली तीन हजार कैश निकलो वो तीन हजार क्याला और कुछ नहीं मिला साब मैंने सोचा वापस जाकर घड़ी अंगुटी सोने बने का कुछ होगा तो निकालूंगा पर फिर मैं डर गया वापस गया और कोई आया तो मैं फज जाओंगा तो उसे देखकर तुझे लगा कि इसके पास बहुत क्याश होगा हाँ साब गाड़ी में वो साहब और मैडम डिजाइन विजाइन की कुछ 25 लाग की बात कर रहे थे मुझे लगा 40-50 अजार तो होगा ह इनके पस जोती के लाव और कितने लोगों को मारा तो नहीं और कितने लोगों को लूटा नहीं नहीं साब और किसी को नहीं लूटा और किसी को नहीं मारा मैंने वो तो मैंने सोचा था इनको बेवोश करके लूट लूँगा और छोड़ दूँगा और मैडम जाग गई और जोती शर्मा की बॉड़ी उसके पती अनुराग शर्मा को सौमती गई और साहराबाद में अनुराग और उसके घरवालों ने जोती का अंतिम संसकार कर दी अजे देशमाने पर जोती शर्मा की हत्या के लिए IPC की धारा 302, सुबूत मिटाने के लिए IPC की धारा 201 और लूट पार्ट के लिए IPC की धारा 397 के तहत मुकत्मा तर्ज किया गया है Sir, राधिका जहा का केस सौल्व हो गया है राधिका मिल गए? हाँ, लेकिन कहा है ये नहीं पता राधिका के पिता रामाकान का कॉल आया था कि राधिका ने उनको कॉल करके बताया कि उसने शीला को नितिन और उसके पार्टनर से पोन पे बात करती हुए सुन लिया था राधिका को जैसे ही पता चला कि उसकी सौतेली मा उसको बेचने वाली है वो घर छोड़के भाग गई लेकिन अब जहां भी है ठीक है सुनकर अच्छा लगा कि नैना और राधिका दोनों सा ही सलामत है पर जोती उसके साथ पुरा हो जोती शर्मा के साथ जो हुआ वो बहुत ही दुख़द और दर्दनाक था इसमें जोती की कोई गलती नहीं थी वो बिचारी कैसे सोच सकती थी कि एक साधारन सा दिखने वाला टैक्सी ड्राइवर जो उसे हुटल छोड़ने जा रहा था वो रात में उसे मार कर लूटने की प्लानिंग कर रहा है आम इंसान रोज मर्रा की जिंदगी में किसी भी वज़ा से मिलने वाले आसपास घूमने वाले सभी लोगों को तो शक्की निगां से नहीं देख सकते बेशक हम हर किसी को तो शक की निगा से नहीं देख सकते लेकिन हमें ये समझना होगा कि सतर्क रहना जरूरी है अगर आप देर रात कहीं अकेले जा रहे हों तो अंजान व्यक्ति पर भरुसा ना करें और अपनी पूरी इंफोर्मेशन अपने सगे संबंदियों अपने दोस्तों तक पहुंचाएं ऐसा जरूरी नहीं है कि हर इंसान अपने दिमाग में कोई शड़यंत्र लेकर घूम रहा है लेकिन ये पहचान पाना भी तो मुश्किल है ना कि किसके इरादे नेख हैं और किसके नहीं अब मैं आनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ और याद रखें क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क है सतर्क रहें सुरक्षित रहें जहिए